गुरु प्यारी साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. साध संगत जी, कैसे हैं आप सभी? कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आशा करती हूँ सतगुरु माता जी की कृपा से आप सभी बहुत अच्छे होंगे। साध संगत जी, आज की साखी उन तमाम लड़कियों के लिए है जिनको ये शिकायत रहती है कि उन्हें ससुराल में बेटी नहीं समझा जाता। चलिए साखी सुनते हैं। साध संगत जी, जिन लड़कियों को ये शिकायत रहती है कि उन्हें उनके ससुराल में बेटी नहीं माना जाता, तो उनके लिए पहले ये जानना ज़रूरी है कि जब वो बेटी थी तब उनका क्या रोल था। आप अपने मायके में शादी से पहले आराम से उठती थी, देर तक आप सोती रहती थी, चाय नाश्ता सब आपकी माँ ही बना कर देती थी और बाकी काम मेड करती थी। कभी कभार आप अपने घर के काम में हाथ बटाती थी। अब आप ही बताइए कि अगर आपकी माँ भी यही सोचती कि मैं भी अपने ससुराल में बेटी की तरह रहूंगी, तो क्या आपको यह आराम मिलता? नहीं। साध संगत जी, ऐसी लड़कियों के लिए एक खास बात कि शादी से पहले आप अपने माता-पिता की जिम्मेदारी थी, इसीलिए आपके माता-पिता आपकी गलतियों को नज़रअंदाज करते हैं। अब शादी के बाद आपके ऊपर भी आपकी माँ की तरह ही जिम्मेदारियाँ आती हैं, तो आपको वो भी करना होगा जो आपकी माँ घर में करती थी। साध संगत जी, ऐसी लड़कियाँ शादी से पहले की ज़िंदगी खूब ऐश के साथ काट कर आती हैं, तो जब इन पर जिम्मेदारी आती है तो फिर घबराना क्यों, फिर शिकायत क्यों करना। अब आप सभी मुझे बताइए, उन सभी लड़कियों से मेरा एक सवाल है कि अगर आप अपने मायके आएँ और आपकी भाभी देर तक सोती रहे, आपकी माँ रसोई में काम करे, तो क्या आप अपनी उस भाभी की तारीफ़ करेंगी? कभी नहीं, बल्कि आप अपनी माँ से कहेंगी कि आप क्यों रसोई में खटती हो, भाभी को काम करने दिया करो। ऐसी कौन सी लड़की है जो अपनी भाभी से ये कहे कि भाभी आप खूब आराम करो, मम्मी सभी काम कर लेगी। अब एक बात जो वो कहती है कि हम सिर्फ सास ससुर, पति और अपने बच्चों का ही काम करेंगे, दूसरों का नहीं, मतलब दूसरे मतलब देवर, ननद और जेठ। अब इसका जवाब दीजिए कि आपकी भाई की शादी पहले हो गई और आपकी भाभी घर में आ गई, आपकी भाभी सभी का खाना बनाए और आपका नहीं, तो क्या आप या आपके माता-पिता को ये बात सहन होगी? बिल्कुल नहीं। इसलिए यदि जो आप चाह रही हैं वो आपकी भाभी आपके साथ करे तो आपको बुरा नहीं लगना चाहिए। आपको अपनी ननद और उनके बच्चों का आना बुरा लगता है तो आप भी सोच लीजिए कि आपकी भाभी भी आपके आने से खुश नहीं होंगी। कभी आपने सोचा है कि आपने अपनी माँ को घर में पीहर की तरह महसूस करवाया है? अगर नहीं तो आप कैसे उम्मीद करती हैं कि आपको महसूस हो?
साध संगत जी, ऐसी ही लड़कियों के लिए एक और बात कि क्या आपकी माँ ने कभी ये शिकायत की कि मुझे जल्दी उठना पड़ता है, काम करना पड़ता है? शायद कभी नहीं। आपकी माँ तो सर दर्द होने पर भी आप लोगों के लिए खाना बनाती थी। हर जगह का अपना महत्व है, इसलिए दोनों को महत्व दीजिए। और जो लड़कियाँ समझती हैं कि वो तारीफ के काबिल हैं, वही घर परिवार और सामंजस्य की परिभाषा को समझती हैं। इसीलिए साध संगत जी, जब एक लड़की की शादी होती है तो उस पर कुछ जिम्मेदारियां आती हैं, तो उस लड़की को ससुराल में अपनी जिम्मेदारियां निभानी ही चाहिए। हमें पता है कि कुछ बेटियों को हमारी बात का बुरा ज़रूर लगेगा, पर यही सच है कि जिन बेटियों से घर का काम नहीं होता उनको कहीं पर भी जीवन में उचित सम्मान और उचित स्थान नहीं मिलता। साध संगत जी, एक वकील साहब ने अपने बेटे का रिश्ता तय किया। अब कुछ दिनों के बाद वकील साहब अपने होने वाले समधी के घर गए तो उन्होंने देखा कि उनकी होने वाली समधन खाना बना रही थी। सभी बच्चे और उनकी होने वाली बहू टीवी देख रहे थे। वकील साहब ने चाय पी, उनका कुशल जाना और चले आए। अब एक महीने के बाद वकील साहब दोबारा अपने समधी जी के घर में गए। तब उन्होंने देखा कि उनकी होने वाली समधन जी झाड़ू लगा रही थी, बच्चे पढ़ रहे थे और उनकी होने वाली बहू सो रही थी। वकील साहब ने अपने समधियों के घर खाना खाया और अपने घर चले आए। कुछ दिनों के बाद वकील साहब फिर किसी काम से अपने होने वाले समधी जी के घर में गए। घर जाकर उन्होंने देखा कि उनकी होने वाली समधन बर्तन साफ कर रही थी, बच्चे टीवी देख रहे थे और उनकी होने वाली बहू खुद के हाथों में नेल पेंट लगा रही थी। वकील साहब ने घर आकर गहन सोच विचार करके लड़की वालों के यहाँ खबर पहुंचाई कि हमें ये रिश्ता मंजूर नहीं है। कारण पूछने पर वकील साहब ने कहा कि मैं होने वाले समधी के घर तीन बार गया, तीनों बार मैंने सिर्फ समधन जी को घर के काम काज में व्यस्त देखा। एक भी बार मुझे होने वाली बहू घर का काम काज करते हुए नहीं दिखी। जो बेटी अपनी सगी माँ को हर समय काम में व्यस्त पाकर भी उनकी मदद करने का नहीं सोचती, उम्र दराज माँ से कम उम्र की जवान होकर भी खुद की माँ का हाथ बटाने का जज्बा जो बेटी ना रखे, वो किसी और की माँ और किसी अपरिचित परिवार के बारे में क्या सोचेगी।
वो किसी दूसरे की माँ का काम में हाथ कहाँ बटाएगी। मुझे अपने बेटे के लिए एक बहू की ज़रूरत है, किसी गुलदस्ते की नहीं जो कि फ्लावर पॉट में सजाया जाए। साध संगत जी, इसीलिए सभी माता पिता को चाहिए कि वो इन छोटी छोटी बातों पर ज़रूर ध्यान दें। बेटी कितनी भी प्यारी क्यों ना हो, उसको घर का कामकाज अवश्य कराना चाहिए, समय समय पर डांटना भी चाहिए, जिससे कि ससुराल में ज़्यादा काम पड़ने या डांट पड़ने पर उसके द्वारा गलत करने की कोशिश ना की जाए। साध संगत जी, हमारे घर बेटी पैदा होती है, हमारी जिम्मेदारी बेटी से बहू बनाने की है। अगर हमने अपनी जिम्मेदारी ठीक से नहीं निभाई, बेटी में बहू के संस्कार नहीं डाले, तो इसकी सज़ा बेटी को ही मिलती है और माँ बाप को भी मिलती है, उन्हें ज़िंदगी भर गालियाँ पड़ती हैं। साध संगत जी, हर किसी को एक सुंदर सुशील बहू चाहिए होती है, लेकिन जब हम अपनी बेटियों में एक अच्छी बहू के संस्कार डालेंगे तभी तो हमें भी संस्कारित बहू मिलेगी। ये बहुत ही कड़वा सच है, शायद कुछ लोगों को बर्दाश्त भी ना हो पाए। इसीलिए साध संगत जी, साखी को ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा। अब दासी खुद भी एक बेटी है तो इस बात को अच्छे से समझ सकती है। साध संगत जी, अगर ये साखी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर कुछ बुरा लगा हो तो बख्श लेना जी। प्यार से बोलिए Dhan nirankar ji.